येस, dear students, तो अभी जो हमने बात छोड़ी थी, वहीं से हम दुबारा से अपनी बात शुरू कर रहे हैं, और बात ये है, कि सेक्शन A के उपर काभी बात हो चुकी, अब सेक्शन B की भी हम बात करते हैं, सेक्शन B बहुत ही आसान होता है इसका, ठीक है जी, पहले आप उपर देखें कि इसमें करना कितना होता है, रिकॉर्डिंग वाला है, साइन बनावा आता है, वो नहीं आ रहा है, मेरे पास बनावा आता है, तो पहले उपर देखते हैं कि कितने सावाल करने होते हैं, ये देखें जी, ये रहा, two questions from section B, ये देखा है, आपने लिका हाईलाइट क two questions from section B, साहिए, अब हम देखें, section B, section B, what are the restrictions on employment of women, what is mean by certifying surgeon, explain the duties and powers of certifying surgeon, अब ये जो topic है, अगर आप गोर करें तो ये, जो हमारे factory में workers होते हैं, इनके welfare से related है, ठीक है जी, तो जो पहला वाला है, ये हमारे पास जो है, welfare से related है, यानि उनकी, उनका खैर रखना है, जी, उनको कोई मसला है, वो solve करवाना है, ठीक है, इस से related है, अच्छा, अब आगे हाते हैं, अब आज साही है, ये तो ये तो ये लिख दियागा तरहा, ताए कि मुझे confirm हो जाए, कि कावे देर से किसी ने कोई वो नहीं किया तकाजाद, इसका मतब तुझा ये है, अब इकुन से या, अजो भाई, तो पहला सवाव हो गया, किस से related, उनके welfare से related होता है, कि अगर उनको कोई परिशानी हो जाती है, कोई उनको कोई damage हो जाता है, जखमी अगर वो हो जाते है, तो उसका इलाज इसके जरीए होता है, ठीक है जी, इसके इलाबा, दूसरा सवाल किस सा रहा है, इसमें क्या होता है, कैसे कोई अंजुमन बनती है, कैसे कोई जो है, वो गुरुप बनता है, ठीक है जी, अब ये गुरुप किस लिए बनता है, 37 सुडेंट्स भी है, कुछ बच्चे मैसिज करें, मैं नहीं हूँ, मेरी आवाज आरी है आप लोगों को, अगर आवाज आरी है आप लोगों को, अगर आवाज आरी है तो आप चैटने को था है, जा हुजिया, परावसे को याज मेर काया आरी मेर क्ष़ बनता है औरे हुएज है